हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल biovedics में। और आज हम लाए हैं आपके लिए एक और बेहद ज़रूरी वीडियो जिसमें हम बात करेंगे दोस्तों कि अगर आपका ब्लड शुगर लेवल 300 से ऊपर पहुंच जाए तो आप उसे तुरंत कंट्रोल करने के लिए क्या काम करें। जी हाँ दोस्तों, आज हम आपको डॉक्टर के द्वारा बताए गए पांच ऐसे टिप्स के बारे में जानकारी देंगे जिन्हें अगर आप अप्लाई करेंगे तो आपका बढ़ा हुआ ब्लड शुगर लेवल तुरंत कम हो जाएगा। दोस्तों, आज दी जाने वाली जानकारी अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ हमें लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो आइए शुरू करते हैं वीडियो। और मैं आपको बताऊं कि अगर आपका ब्लड शुगर लेवल 300 के पार हो जाए तो आपको तुरंत डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए और उसका ठीक तरीके से इलाज करवाना चाहिए। लेकिन दोस्तों, कुछ इस तरह के टिप्स भी हैं जिन्हें अगर आप डॉक्टर के पास पहुंचने से पहले अप्लाई करें तो हो सकता है कि आपका ब्लड शुगर लेवल कंट्रोल में आ जाए और आपको फायदा हो जाए। तो दोस्तों, इसमें सबसे पहली बात आप समझिए कि अगर आप इंसुलिन लेते हैं और आपका ब्लड शुगर लेवल बढ़ गया है तो सबसे पहला काम कीजिए कि तुरंत इंसुलिन लीजिए। डॉक्टर्स भी यही कहते हैं दोस्तों कि अगर 300 से ऊपर हो जाता है ब्लड शुगर लेवल तो आपको इंसुलिन ले लेना चाहिए। कितनी खुराक लेनी है इंसुलिन की, कितनी मात्रा लेनी है, ये इस बात पर निर्भर करेगा कि आपके ट्रीटमेंट में कितनी डोज चल रही थी उसकी। दोस्तों, अगर इंसुलिन लेने के 15 से 30 मिनट के भीतर आपका ब्लड शुगर लेवल नॉर्मल नहीं आता तो तुरंत डॉक्टर के पास जाइए और अपना प्रॉपर ट्रीटमेंट शुरू कराइए। फिर दोस्तों, दूसरा तरीका है कि शुगर कम करने के लिए एक्सरसाइज कीजिए। आप समझिए कि अगर आपका ब्लड शुगर लेवल बड़ी तेज़ी से बढ़ गया है तो आप फास्ट जॉगिंग करके या ब्रिस्क वॉकिंग करके ब्लड शुगर लेवल को इंस्टेंटली कम किया जा सकता है, क्योंकि एक्सरसाइज करने के लिए बॉडी को एनर्जी चाहिए होती है, जिसके लिए शरीर हमारा ग्लूकोज को यूज़ कर लेता है और इससे हमारा ब्लड शुगर लेवल कम हो जाता है। ऐसा करने के तुरंत बाद आप डॉक्टर से संपर्क कीजिए और अपना प्रॉपर ट्रीटमेंट चालू कीजिए। एक बात ध्यान रखिए कि एक्सरसाइज करने से पहले और एक्सरसाइज करने के बाद दोनों समय अपना ब्लड शुगर लेवल जरूर चेक कीजिए, ताकि आपको पता चल सके कि कितना ब्लड शुगर लेवल कम हुआ है। फिर अगला काम है दोस्तों कि डॉक्टर की जो दवाई चल रही है उसका सेवन कीजिए। यानी कई बार ऐसा हो जाता है कि हम दवाई लेना भूल जाते हैं, उसकी वजह से भी ब्लड शुगर लेवल तेज़ी से बढ़ जाता है। तो अगर आपका ब्लड शुगर लेवल बढ़ा है तो ध्यान दीजिए कि आपने दवाई प्रॉपर खाई है या नहीं, और अगर नहीं खाई है तो तुरंत दवाई का सेवन कीजिए और डॉक्टर से संपर्क कीजिए। ये भी बहुत ज़रूरी काम है। फिर दोस्तों, अगला काम किया जा सकता है कि अगर आपका ब्लड शुगर लेवल बढ़ गया है तो ज़्यादा से ज़्यादा पानी का सेवन कीजिए। यानी आपको जैसे ही पता चले कि आपका ब्लड शुगर लेवल 300 से ज़्यादा है तो आप 3-4 गिलास पानी तुरंत पी जाइए। ऐसा करने से दोस्तों, जो आपके शरीर में एक्स्ट्रा ग्लूकोज था वो यूरिन के रास्ते यानी आपके पेशाब के रास्ते शरीर से बाहर निकल जाएगा। तो थोड़ी देर बाद अपना ब्लड शुगर दोबारा चेक कीजिए, निश्चित रूप से उसमें गिरावट महसूस होगी। और अगर ऐसा करने से भी ब्लड ग्लूकोज लेवल कंट्रोल में ना आए तो तुरंत अपने डॉक्टर से संपर्क कीजिए जल्दी से जल्दी।
फिर एक और बात ध्यान रखिए दोस्तों कि इतना सब करने के बाद, यानी आपने जो भी एक्टिविटीज़ की हैं उन सबसे 15 से 20 मिनट में अगर आपका ब्लड ग्लूकोज लेवल कंट्रोल में नहीं आता तो जल्दी से जल्दी डॉक्टर से संपर्क कीजिए, वरना स्थिति ज़्यादा गंभीर हो सकती है। आप समझिए दोस्तों कि अगर आपके शरीर में ब्लड शुगर लेवल ज़्यादा लंबे समय तक बढ़ा रहता है तो इससे आपका ब्लड एसिडिक हो सकता है, जो बिल्कुल भी ठीक बात नहीं। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आज दी गई जानकारी अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ हमें लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमें सब्सक्राइब भी करें। धन्यवाद।